नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 13 सितंबर, दिन बुधवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। बिहार के चार किसानों को राष्ट्रपति ने किया सम्मानित। B.Ed-D.El.Ed pass candidate को लेकर विभाग ने लिया अहम फैसला। बिहार से झारखंड, उड़ीसा, यूपी, छत्तीसगढ़ और बंगाल के बीच आसान होगा सफर। Pankaj Tripathi ने गांव में library खोल दिवंगत पिता का सपना किया पूरा। दिव्यांगजनों को अपना ये काम करवाना है अनिवार्य। अब चलिए बढ़ते हैं बिहार के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। SJVN Limited ने 308 पदों पर निकाली भर्ती। SJVN Limited विद्युत मंत्रालय भारत सरकार के प्रशासनिक नियंत्रण के तहत एक मिनी रत्न कंपनी SJVN Limited ने junior field engineer, junior field officer, field engineer और अन्य पदों के लिए 308 रिक्तियों के लिए एक भर्ती अधिसूचना घोषित की है। इन पदों के लिए अभ्यर्थी official website H T T P S colon slash slash S J V N dot N I C dot in slash पर जाकर 9 अक्टूबर 2023 या उससे पहले ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। इस प्रमुख भर्ती अभियान के लिए आवेदन जमा करने के लिए ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया 18 सितंबर 2023 से शुरू होगी। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो उम्मीदवार के पास BE, BTech, CA, ICWA, CMA, post graduate diploma, MBA degree या पद के समकक्ष योग्यता होनी चाहिए। इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए जारी किए गए अधिसूचना को देख सकते हैं। बिहार के चार किसानों को राष्ट्रपति ने किया सम्मानित। बीते दिन राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के द्वारा नई दिल्ली में चल रहे तीन दिवसीय सम्मेलन में बिहार के चार किसान और दो किसान समूह को अलग अलग फसलों के पौधों की किस्में संरक्षित करने के लिए पुरस्कार देकर सम्मानित किया गया। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि जिन चार बिहार के किसानों को सम्मानित किया गया है उनमें rohtas के दो किसान, jamui और munger के एक एक किसान शामिल हैं, जिनमें rohtas के किसान दिलीप कुमार सिंह को बैगन, टमाटर, करेला व धनिया के लिए और अर्जुन सिंह को चावल, हल्दी एवं लौकी के लिए सम्मानित किया गया है। इसके अलावा jamui के अर्जुन मंडल को औषधीय पौधों की खेती के लिए और munger के सत्यदेव सिंह को चना और तीसी के लिए सम्मानित किया गया। वहीं किसान समूह में लीची कृषक उत्पादक समूह और भागलपुर कतरनी चावल उत्पादक समूह शामिल है। ऐसे में इन किसानों को कृषि सचिव संजय कुमार अग्रवाल के द्वारा बधाई भी दी गई है। Bihari Pehchan में आज हम बात करेंगे Zafar Iqbal के बारे में। Zafar Iqbal एक पूर्व भारतीय फील्ड हॉकी खिलाड़ी और भारत की राष्ट्रीय टीम के कप्तान थे। इकबाल ने बचपन में फुटबॉल खेलना शुरू किया था। इकबाल ने 1978 में बैंकॉक में एशियाई खेलों में खेला और उन्नीस में नई दिल्ली में टीम के कप्तान थे। दोनों में रजत पदक जीता। हॉकी में उनके शानदार करियर का सर्वोच्च गौरव उन्हें 1980 में मिला जब उन्होंने मॉस्को ओलंपिक में भारत का प्रतिनिधित्व किया और लंबे अंतराल के बाद स्वर्ण पदक जीता। इसके अलावा उन्हें लॉस एंजलिस ओलंपिक उन्नीस सौ चौरासी के उद्घाटन समारोह में भारतीय टीम का भारतीय तिरंगा ले जाने का सम्मान मिला। उन्होंने हॉलैंड में चैंपियन ट्रॉफी उन्नीस सौ बिरासी में देश के लिए कांस्य पदक भी जीता। उनके द्वारा प्रशिक्षित टीम ने उन्नीस में हिरोशिमा में एशियाई खेलों में रजत पदक जीता। देश ने उन्नीस सौ तिरासी में श्री Zafar Iqbal को खिलाड़ी के सर्वोच्च सम्मान अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया। 2012 में भारत के राष्ट्रपति ने उन्हें उनकी अमूल्य सेवाओं के लिए पद्मश्री से सम्मानित किया और यूपी सरकार ने उन्हें सर्वोच्च पुरस्कार दिया। उन्नीस सौ चौरानवे में राज्य का नागरिक पुरस्कार यश भारती उन्हें 2012 में चौंतीस अन्य ओलंपिक स्वर्ण पदक विजेताओं के साथ हॉकी इंडिया द्वारा गोल्डन ग्रेट्स मंच पर सम्मानित किया गया था। राष्ट्र के लिए उनकी अपरिहार्य सेवाओं की मान्यता में अलीगढ़ नगर निगम ने उनके नाम पर एक सड़क का नाम रखा और 2013 में एएमयू में हॉकी के पुनरुद्धार के लिए उनकी प्रतिबद्धता के सम्मान में विश्वविद्यालय ने उन्हें डी लिट की उपाधि प्रदान की। Pankaj Tripathi ने गांव में library खोल दिवंगत पिता का सपना किया पूरा। बॉलीवुड अभिनेता और बिहार के लाल Pankaj Tripathi के द्वारा अपने दिवंगत पिता बनारस त्रिपाठी के सपना को पूरा करते हुए बिहार के गोपालगंज जिले में स्थित अपने गांव बेलसांड में एक पुस्तकालय का उद्घाटन किया गया है। इस दौरान उन्होंने कहा कि अपने पिता की स्मृति में मैं यह पुस्तकालय समर्पित कर गोपालगंज के बेलसांड के विद्यार्थियों के हृदय में ज्ञान एवं साहित्य के प्रति लगाव होने की आशा करता हूँ। उन्होंने कहा कि शिक्षा सबसे बड़ा उपहार है जिसे हम भावी पीढ़ियों को दे सकते हैं और शिक्षार्जन की उनकी यात्रा में योगदान करना मेरे लिए बहुत सम्मान की बात है। मालूम हो कि Pankaj Tripathi ने और उनके बड़े भाई ने अपने माता-पिता की याद में पंडित बनारस तिवारी फाउंडेशन ट्रस्ट की स्थापना की है। B.Ed-D.El.Ed pass candidate को लेकर विभाग ने लिया अहम फैसला। बीते दिन बिहार में शिक्षकों की बहाली को लेकर बिहार लोक सेवा आयोग और शिक्षा विभाग के बीच हो रही बैठक में उनके द्वारा यह फैसला लिया गया है कि बीएड पास अभ्यर्थी प्राइमरी शिक्षक नहीं बन पाएंगे। ऐसे में बीपीएससी और विभाग के इस फैसले के बाद शिक्षक बहाली में शामिल तीन दशमलव नौ शून्य लाख बीएड पास candidates के रिजल्ट पर रोक लगा दी गई है। बता दें कि अब चौदह सितंबर को केवल डीएलएड का रिजल्ट जारी किया जाएगा। हालांकि अभी तक ये साफ नहीं किया गया है कि बीएड पास अभ्यर्थी प्राइमरी टीचर की रेस में रहेंगे या रेस से बाहर हो जाएंगे, लेकिन फिलहाल जो मेरिट लिस्ट तैयार किया जा रहा है उसमें बीएड अभ्यर्थी शामिल नहीं होंगे। बता दें कि ऐसा निर्णय लेने के पीछे का कारण बीएड पास अभ्यर्थियों के रिजल्ट का मामला कोर्ट में चलने को बताया गया है। दरअसल सुप्रीम कोर्ट ने राजस्थान हाई कोर्ट के उस फैसले को जारी रखा है जिसमें प्राइमरी स्कूल टीचर बहाली के लिए बीएड की योग्यता को समाप्त कर दिया गया था, लेकिन विभाग के द्वारा इस मुद्दे पर मार्गदर्शन की मांग की गई है। अब राज्य के मुखिया जी होंगे सम्मानित। पंचायती राज विभाग के अपर मुख्य सचिव मिहिर कुमार सिंह के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार अब राज्य में बिहार सरकार के द्वारा केंद्र सरकार के द्वारा चलाई जा रही राष्ट्रीय पंचायत पुरस्कार के तर्ज पर स्वच्छता, सफाई, आत्मनिर्भरता, महिला हितैषी, बाल मैत्री, गरीबी मुक्ति, हरियाली को बढ़ावा, जल संचयन आदि के क्षेत्रों में बेहतर कामों को देखते हुए ग्राम पंचायत को राज्य स्तर और जिला स्तर पर पुरस्कृत किया जाएगा, जिसमें पुरस्कार के रूप में राशि भी दी जाएगी। बता दें कि इस संबंध में पंचायती राज विभाग के द्वारा जल्द ही विधिवत रूप से आदेश जारी किया जाएगा। उन्होंने बताया कि इसका मुख्य उद्देश्य बेहतर काम करने वालों को पहचान दिलवाना और बेहतर करने की प्रतिस्पर्धा विकसित करना है, ताकि विकास के कार्य में और भी गुणवत्ता आए और तेजी आए।
Bihar से झारखंड, उड़ीसा, यूपी, छत्तीसगढ़ और बंगाल के बीच आसान होगा सफर। बिहार से झारखंड, उड़ीसा, यूपी, छत्तीसगढ़ और बंगाल के बीच का सफर आसान होने वाला है। दरअसल इन राज्यों के लिए बिहार से 400 मार्गों पर बसों के परिचालन का रास्ता साफ हो गया है। बता दें कि इन मार्गों पर 1000 से अधिक बसों का परिचालन किया जाएगा। फिलहाल इसके लिए रूट परमिट तय करने की प्रक्रिया चल रही है, जो कि प्राइवेट संचालकों को दी जा रही है। मालूम हो कि इस संबंध में परिवहन विभाग के द्वारा पीपीडी मोड पर बसों की संख्या बढ़ाने के लिए प्राइवेट बसों के परिचालन का फैसला लिया गया है। वहीं सबके अलावा बिहार के विभिन्न जिलों से दिल्ली के लिए भी रूटों की संख्या बढ़ाई जाएगी। इसको लेकर दिल्ली सरकार और राज्य सरकार के बीच मंथन चल रहा है। मालूम हो कि राज्य के अड़तीस जिलों में पाँच सौ चौंतीस प्रखंड भी एक दूसरे से जुड़ेंगे। इसके लिए पाँच हजार चार सौ सड़सठ अंतर क्षेत्रीय मार्गों को चिन्हित किया जा रहा, जिन पर दो हजार से अधिक बसें चलेंगी और पाँच सौ से अधिक एसी बसें चलेंगी। राज्य के सभी परिवहन चेक पोस्ट पर तैनात होंगे निरीक्षक। परिवहन विभाग की ओर से राज्य के सभी चेक पोस्ट पर निरीक्षक को तैनात करने के लिए सभी तैयारी कर ली गई है। वहीं अब इस पर कार्य योजना बनाकर काम शुरू कर दिया गया है। मालूम हो कि इसको लेकर पिछले दिनों विभाग की ओर से व्यापक गाइडलाइन भी जारी की गई थी, जिसके तहत विभागीय चेक पोस्ट पर तीन पालियों में कम से कम तीन तीन प्रवर्तन अवर निरीक्षकों की प्रतिनियुक्ति की जाएगी। बता दें कई स्थानों पर इसकी प्रक्रिया भी शुरू हो गई है। वहीं इसके अलावा वैसे जिले जो जीटी रोड पर है या नेशनल हाईवे से जुड़े हैं, उनमें दो दो प्रवर्तन निरीक्षकों या प्रवर्तन अवर निरीक्षकों की प्रतिनियुक्ति की जाएगी। इसके साथ ही वैसे जिले जहां वाहनों का निबंधन व राजस्व संग्रहण अधिक होता है, उनमें दो प्रवर्तन निरीक्षकों या प्रवर्तन अवर निरीक्षकों की प्रतिनियुक्ति की जाएगी। मालूम हो कि इनकी प्रतिनियुक्ति आवश्यकता अनुसार छह महीनों के लिए की जाएगी। त्योहार के दौरान निर्बाध बिजली आपूर्ति के लिए दिया गया निर्देश। त्योहार के दौरान राज्य में सभी लोगों को निर्बाध बिजली की आपूर्ति की जा सके, इसको लेकर बिजली कंपनी मुख्यालय की ओर से सभी अधीक्षण अभियंताओं को पत्र जारी कर यह निर्देश दिया गया है कि वे जर्जर तारों को बदलकर एरियल बंच केबल लगाएं, खुली एलटी लाइन में सेपरेटर बांधे, रोड क्रॉसिंग वाली जगह पर जाल वाला सुरक्षा गार्ड लगाएं, ट्रांसफर भी मरम्मत करें, ग्यारह और तैंतीस केवी के ब्रेकर को दुरुस्त करें। वहीं इन सबके अलावा south Bihar power distribution company की चीफ इंजीनियर राजकुमार के द्वारा निर्देश दिया गया है कि दुर्गा पूजा में पंडालों के आसपास के तारों की विशेष रूप से पेट्रोलिंग करा कर उसे दुरुस्त किया जाए। बता दें कि पंडालों के निर्माण को लेकर गाइडलाइन भी जारी किया गया है, जिसके तहत लाइन से सटे पंडाल बनाने पर रोक लगाई गई है। वहीं छठ पूजा के दौरान गंगा किनारे और तालाबों के इलाकों में जर्जर तार को बदलने, डैमेज पोल को हटाकर नया लगाने और ट्रांसफर को दुरुस्त करने का निर्देश दिया गया है। बिहार पुलिस में ट्रेनिंग के लिए बनाए जाएंगे 22 एडिशनल ट्रेनिंग सेंटर। एडीजी मुख्यालय जितेंद्र सिंह गंगवार के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार पुलिस के अंदर होने वाली नई भर्ती को लेकर उन्हें बेस्ट ट्रेनिंग देने के लिए पूरे बिहार में 22 एडिशनल ट्रेनिंग सेंटर बनाए जाएंगे, जिनमें बीपीआरडी के राष्ट्रीय मापदंड के तहत ट्रेनिंग की व्यवस्था की जाएगी। वहीं एडिशनल ट्रेनिंग सेंटर की व्यवस्था बिहार स्टेट आर्म्ड पुलिस के मुख्यालय और बटालियन कैंप में की जाएगी। बता दें कि इसको लेकर गृह विभाग की ओर से मंजूरी दे दी गई है। मालूम हो कि यह पूरा प्रोजेक्ट सत्रह सौ करोड़ रुपए का होगा। उन्होंने बताया कि ट्रेनिंग देने के लिए बिहार पुलिस के अंदर से ही अच्छे ट्रेनर्स को सेलेक्ट किया जाएगा।
जिसके लिए पुलिस मुख्यालय की तरफ से एक कमेटी बनेगी। बता दें कि ट्रेनर सेलेक्ट होने के बाद सीबीआई और फिर सीआरपीएफ जैसे जगहों पर ट्रेनिंग के लिए भेजा जाएगा, जहां ट्रेनर्स के अलग अलग व्यवस्था होंगे। मालूम हो कि अगर राज्य में 22 एडिशनल ट्रेनिंग सेंटर खुल जाते हैं तो राज्य में कुल 26 ट्रेनिंग सेंटर हो जाएंगे। बिहार पर्यटन में आज हम बात करेंगे कुम्हरार पार्क के बारे में। कुम्हरार के इतिहास का पता छठवीं शताब्दी ईसा पूर्व में लगाया जा सकता है, जब राजा अजातशत्रु ने यहाँ एक किला बनवाया था। यहीं से पाटलिपुत्र का जन्म हुआ था और यहीं से चंद्रगुप्त मौर्य और अशोक का शासन था। patna के आसपास खुदाई में प्राचीन शहर पाटलिपुत्र के अवशेष खुले हैं और सबसे महत्वपूर्ण निष्कर्ष कुम्हरार में थे, जहां लकड़ी के मंच और मठ सह अस्पताल के साथ एक अस्सी स्तंभ आधारित सभा कक्ष की खोज की गई थी। हालांकि हॉल को शुरू में शाही दरबार माना जाता था, लेकिन बाद में पुरातात्विक निष्कर्षों से पता चला कि यह अशोक के समय में निर्मित बौद्धों के लिए एक सभा कक्ष था। संभव है कि यहाँ तीसरी बौद्ध परिषद का आयोजन किया गया हो। पार्क में मठ सह अस्पताल, जिसे आरोग्य विहार के नाम से जाना जाता है, जो कि चौथी पांचवी शताब्दी का माना जाता है। इस स्थल पर अंकित धन्वंतरि के साथ एक छोटा सा बर्तन इस स्थल पर पाया गया, जो इस विश्वास को बल देता है कि गुप्ता काल के प्रसिद्ध चिकित्सक धन्वंतरी ने अस्पताल चलाया था। समेकित मुर्गी विकास योजना हेतु पाएं इतना अनुदान। बिहार सरकार के पशु एवं मत्स्य संसाधन विभाग के पशुपालन निदेशालय के समेकित मुर्गी विकास योजना के अंतर्गत लेयर मुर्गी पालन को बढ़ावा देने हेतु अनुदान की योजना के तहत दस हजार फीड मील सहित एवं पाँच हजार लेयर मुर्गी क्षमता हेतु आवेदन करें। बता दें कि इस योजना के तहत स्वलागत एवं प्रशिक्षण को प्राथमिकता देते हुए पहले आओ पहले पाओ के आधार पर योजना का लाभ दिया जाएगा और इसके साथ ही प्रशिक्षण के संदर्भ में मान्यता प्राप्त सरकारी संस्थानों से कुक्कुट पालन में प्रशिक्षण संबंधी प्रमाण पत्र ही मान्य होंगे। इच्छुक उम्मीदवार आवेदन करने के लिए H T T P S colon slash slash state dot Bihar dot G O V dot in slash A H D पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। वहीं ऑनलाइन आवेदन भरने से पहले पूर्वाभ्यास हेतु मॉडल आवेदन पत्र विभाग के वेबसाइट से डाउनलोड कर प्राप्त किया जा सकता है। इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए संबंधित जिला पशुपालन पदाधिकारी के कार्यालय से संपर्क किया जा सकता है। अनुकंपा पर नियुक्ति को लेकर शिक्षा मंत्री का बयान। बीते दिन प्रदेश राजद कार्यालय में सुनवाई कार्यक्रम के दौरान विभिन्न जिलों से शिक्षा विभाग में अनुकंपा पर नियुक्ति को लेकर प्रतीक्षार्थ शिकायतकर्ताओं के द्वारा शिक्षा मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर के सामने शिकायत करते हुए बताया गया कि शिक्षक नियोजन नियमावली 2020 निरस्त हो चुकी है और नई शिक्षक नियुक्ति नियमावली 2023 में अनुकंपा नियुक्ति का कोई स्पष्ट प्रावधान नहीं है और न ही उत्क्रमित विद्यालयों के पदों की गणना कर अनुकंपा हेतु चिन्हित किया गया है, जिस वजह से हजारों लोग अनुकंपा हेतु प्रतीक्षारत हैं। जिस पर शिक्षा मंत्री के द्वारा कहा गया कि महागठबंधन सरकार सुनवाई और कार्रवाई पर विश्वास करती है और उस दिशा में लगातार कार्य चल रहा है। उन्होंने कहा कि राज्य सरकार अनुकंपा के आधार पर नियुक्ति को लेकर गंभीर है।
प्रदेश में बारिश की संभावना न के बराबर। बिहार में मौसम के मिजाज में अब कोई खास बदलाव देखने को नहीं मिल रहा। मौसम विभाग की तरफ से जारी अपडेट के अनुसार दक्षिण पश्चिमी मानसून की सक्रियता में कमी देखी जा रही है। प्रदेश के कई जिलों में बारिश तो कई जिलों में तेज धूप देखा जा रहा। विभाग की तरफ से जारी अपडेट के अनुसार कई इलाकों में ठनका गिरने की संभावना जताई जा रही है, तो वहीं प्रदेश के कई जिलों में हल्की बारिश भी दर्ज की गई है। बता दें कि मौसम विभाग ने कई जिलों में बारिश को लेकर येलो अलर्ट जारी किया है। विभाग की तरफ से तेरह सितंबर को लेकर जारी अपडेट में बताया गया है कि बारिश की संभावना न के बराबर है। तो वहीं चौदह और पंद्रह सितंबर को प्रदेश के दक्षिण मध्य और दक्षिण पश्चिम के भागों में एक या दो स्थानों में वज्रपात के साथ मेघ गर्जन होने की संभावना जताई गई है। इन इलाकों में येलो अलर्ट जारी किया गया है। मौसम विभाग भले ही बारिश को लेकर अलर्ट जारी करे, लेकिन वस्तुस्थिति यह है कि प्रदेश भर में बारिश न के बराबर है। दिव्यांगजनों को अपना ये काम करवाना है अनिवार्य। बिहार सरकार के समाज कल्याण विभाग के द्वारा दिव्यांगजनों के लिए एक आवश्यक सूचना जारी की गई है, जिसके तहत दिनांक एक अप्रैल दो हज़ार इक्कीस के पूर्व में ऑफलाइन निर्गत दिव्यांगता प्रमाण पत्र का ऑनलाइन सत्यापन एवं यूडीआईडी कार्ड बनवाना अनिवार्य है। ऐसे में जिन दिव्यांगजनों के द्वारा अब तक यूडीआईडी कार्ड बनाने या ऑफलाइन दिव्यांगता प्रमाण पत्र का सत्यापन करने हेतु ऑनलाइन आवेदन नहीं किया गया है, वे जल्द से जल्द UDID portal W W W dot S W A B L A M B A N C A R D dot G O V dot in के रजिस्ट्रेशन ऑप्शन अथवा पंचायत में उपलब्ध सुविधा केंद्र में दस रुपए का शुल्क देकर अपना आवेदन करवा सकते हैं। वहीं आवेदन जमा करने के लिए जिला दिव्यांगजन सशक्तिकरण कोषांग के कार्यालय में संपर्क किया जा सकता है। मालूम हो कि यूडीआईडी कार्ड बनवाने के लिए जिन आवश्यक दस्तावेजों की जरूरत होती है उनमें पहचान पत्र, आधार कार्ड, आवासीय प्रमाण पत्र, दिव्यांगता प्रमाण पत्र और पासपोर्ट साइज फोटो शामिल है। वहीं अगर इसके लाभ की बात करें तो यूडीआईडी कार्ड धारी सरकारी कल्याणकारी योजनाओं तक आसानी से पहुंच सकते हैं। डीजल वाहनों पर प्रदूषण कर के रूप में दस प्रतिशत अतिरिक्त जीएसटी लगाने के प्रस्ताव पर गडकरी का बयान। पिछले कुछ घंटों से मीडिया में ऐसी खबर चल रही थी कि भारत के सड़क परिवहन मंत्री नितिन गडकरी के द्वारा ऐसा कहा गया था कि वे डीजल इंजन वाहनों पर अतिरिक्त 10 प्रतिशत टैक्स लगाने का प्रस्ताव करने की योजना बना रहे हैं और जल्द ही इसके बारे में वित्त मंत्री के सामने प्रस्ताव रखेंगे। वहीं अब इस पर नितिन गडकरी के द्वारा स्पष्टीकरण देते हुए एक्स पर ट्वीट कर लिखा गया है कि डीजल वाहनों की बिक्री पर दस प्रतिशत अतिरिक्त जीएसटी का सुझाव देने वाली मीडिया रिपोर्टों को स्पष्ट करने की तत्काल आवश्यकता है। यह स्पष्ट करना आवश्यक है कि सरकार द्वारा वर्तमान में ऐसा कोई प्रस्ताव सक्रिय विचाराधीन नहीं है। दो हज़ार सत्तर तक कार्बन नेट जीरो हासिल करने और डीजल जैसे खतरनाक ईंधन के कारण होने वाले वायु प्रदूषण के स्तर को कम करने के साथ साथ ऑटोमोबाइल बिक्री में तेजी से वृद्धि के लिए हमारी प्रतिबद्धताओं के अनुरूप सक्रिय रूप से स्वच्छ और हरित वैकल्पिक ईंधन को अपनाना जरूरी है। ये ईंधन आयात के विकल्प लागत प्रभावी, स्वदेशी और प्रदूषण मुक्त होने चाहिए।
साइबर ठगों के सबसे बड़े गैंग का हुआ खुलासा। देश में साइबर अपराधों से जुड़ी घटनाओं में लगातार बढ़ोतरी होती जा रही है। ऐसे में इन साइबर ठगों पर नकेल कसने के लिए बिहार में चौवालीस साइबर थाना भी स्थापित किया गया है। बता दें कि इसी क्रम में आर्थिक इकाई संघ के द्वारा साइबर ठगी के तीन गैंग का पर्दाफाश किया गया है। यह तीनों साइबर ठग अलग अलग राज्यों में बैठकर बिहार में साइबर ठगी की घटना को अंजाम दे रहे हैं। बता दें कि पहला मामला गया का है, जहां एनीडेस्क नामक ऐप से लोगों को निशाना बनाया जाता था। इस मामले में कार्रवाई करते हुए पुलिस के द्वारा नौ लोगों को गिरफ्तार किया गया है, जिनके पास से कुल अट्ठाईस मोबाइल जब्त किए गए हैं। दूसरा मामला झारखंड का है, जो बिहार में साइबर ठगी की घटना को अंजाम देते थे। ये साइबर ठग एनीडेस्क ऐप से यूपीआई इंस्टॉल करा लोगों से पैसा ठगते थे और पैसे से सोने खरीद लेते थे। पुलिस ने इनके पास से तीन सौ ग्राम सोना, चौदह लाख कैश, सत्तर मोबाइल, एक सौ नौ ATM card, debit card और कंप्यूटर जब्त किया है। वहीं तीसरा मामला कोलकाता का है, जो टेलीग्राम और व्हाट्सएप पर मैसेज कर लोगों को ग्रुप में ऐड करते थे, फिर लाइक के नाम पर पैसों का लोभ देते थे। छात्राओं की जागरूकता के लिए स्कूलों में बनेंगे ये ग्रुप। महिला एवं बाल विकास निगम के द्वारा दिए गए निर्देश के अनुसार छात्राओं को किशोरावस्था के तमाम परिवर्तन और बदलाव की जानकारी को लेकर जागरूक किया जा सके, इसके लिए राज्य के पचपन हजार स्कूलों में किशोर मंच सैनिटरी ग्रुप का गठन किया जा रहा, जिसमें लीडर के रूप में दस छात्राओं को शामिल किया जाएगा, जो स्कूल की अन्य छात्राओं को यह जानकारी देने का काम करेंगी कि सैनिटरी पैड का इस्तेमाल कैसे किया जाता है, साफ सफाई से जुड़ी बातें, पौष्टिक आहार आदि से संबंधित बातें बताने का काम करेंगी। मालूम हो कि इस ग्रुप को लेकर स्कूलों को पचास गतिविधियों की सूची दी गई है, जिन्हें छात्राएं सप्ताह में दो से तीन दिन करवाने का काम कर रही हैं। बता दें कि महिला एवं बाल विकास निगम के द्वारा शिक्षिकाओं की एक टीम भी तैयार की गई है, जिन्हें चीफ ट्रेनर बनाया गया है। ये अपने अपने जिलों में जाकर हर विद्यालय की एक एक शिक्षिका को प्रशिक्षित करने का काम करेंगी। प्रखंड अध्यक्षों के साथ तीन घंटे तक चली बैठक में सीएम नीतीश ने दिया ये दिशा निर्देश। बीते दिन लगातार दूसरे दिन बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा अपने मुख्यमंत्री आवास पर प्रखंड अध्यक्षों के साथ हुई तीन घंटे की बैठक में कई दिशा निर्देश दिए गए, जिसमें उन्होंने लोकसभा चुनाव दो हज़ार चौबीस को लेकर सभी को पूरी तरह से तैयार रहने का निर्देश दिया। उन्होंने कहा कि चुनाव पहले भी हो सकता है, इसलिए अलर्ट रहें। बता दें कि इस बैठक के बाद पश्चिम चंपारण के पिपरासी के प्रखंड अध्यक्ष रविंद्र सिंह पटेल के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि आने वाले चुनाव के लिए संगठन को मजबूती देने का मुख्यमंत्री ने निर्देश दिया है। इस दौरान कई लोगों ने सीएम के सामने अधिकारियों की शिकायत भी की, जिस पर उन्होंने कहा कि हम शिकायत को दूर करेंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बीते दिन हुई इस बैठक की शुरुआत ग्यारह बजे से हुई थी, जो कि दोपहर दो बजे तक चली। इस बैठक में दो सौ चौंतीस प्रखंड अध्यक्ष शामिल हुए थे। इंडिया की समन्वय समिति की पहली बैठक आज आज यानी कि तेरह सितंबर दो हज़ार तेईस को देश की राजधानी दिल्ली में इंडिया की समन्वय समिति की पहली बैठक होने वाली है। बता दें कि यह बैठक दिल्ली में राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के प्रमुख शरद पवार के आवास पर की जाएगी। मालूम हो कि आज होने वाले इस बैठक में गठबंधन की रणनीति और भविष्य के कार्यक्रमों की रूपरेखा तैयार की जाएगी। मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार आज बैठक में जिन दलों के सदस्य शामिल होने वाले हैं उनमें Tejashwi Yadav, Rajad, Lalan Singh, JDU, Hemant Soren, JMM, Abhishek Banerjee, TMC, Raghav Chadha, AAP, Javed Ali Khan, SP, KC Venugopal, Congress, Sharad Pawar NCP, T R Baalu DMK, Sanjay Raut Shiv Sena UBT, D Raja CPI, Omar Abdullah National Conference, Mehbooba Mufti PDP और सीपीआई एम के एक सदस्य भी शामिल है। हालांकि ललन सिंह को लेकर यह भी कहा जा रहा है कि उनकी तबीयत खराब है, जिस वजह से वह मीटिंग में शामिल नहीं हो पाएंगे, लेकिन इसको लेकर अब तक आधिकारिक तौर पर कोई जानकारी नहीं दी गई है। प्रशांत किशोर का सीएम नीतीश पर हमला। जनसुराज पदयात्रा के सूत्रधार प्रशांत किशोर ने कहा कि इंडिया अलायंस में नीतीश कुमार अगर रहें भी तो उनकी एक बहुत सीमित भूमिका है। जैसे जैसे चुनाव करीब आएगा, ये हमारी बात को लिखकर रख लीजिए, वैसे वैसे नीतीश कुमार की भूमिका सीमित होती जाएगी और चुनाव के बाद खत्म हो जाएगी। ऐसा इसलिए क्योंकि आपने मेरी एक भविष्यवाणी सुनी होगी बंगाल में, जहां मैंने कहा था कि भाजपा को सौ सीट भी नहीं आने वाली है। आपको बिहार के नजरिए से एक भविष्यवाणी कर देता हूं कि और चाहे कुछ हो जाए नहीं, इतना मैं बिल्कुल विश्वास से कह सकता हूं कि अगले लोकसभा चुनाव में जेडीयू के सिंबल से तीर छाप के सिंबल से लड़ने वाले पांच लोग भी चुनाव नहीं जीत पाएंगे, क्योंकि नीतीश कुमार की छवि जमीन पर बची नहीं है। बिहार में जेडीयू का संगठन बचा नहीं है और लोगों में विश्वसनीयता खत्म हो चुकी है। प्रशांत किशोर ने आगे कहा कि बिहार में नीतीश कुमार का राजनीतिक पाला बार बार पलटने से गाँव गाँव में लोग उन पर हंसी उड़ा रहे हैं। बिहार के लोग समझ चुके हैं कि किसी जमाने में सुशासन बाबू के नाम से जाने जाने वाले नीतीश कुमार की आज प्राथमिकता सिर्फ और सिर्फ ये है कि मैं किसी तरह मुख्यमंत्री बना रहा हूँ। बिहार के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने उन्नीस सौ सैंतालीस में 40 लाख हिंदुओं और मुसलमानों के पारस्परिक स्थानांतरण का सुझाव दिया। उप प्रधानमंत्री वल्लभ भाई पटेल ने उन्नीस सौ अड़तालीस में सेना को हैदराबाद में घुसकर कार्रवाई करने और उसे भारतीय संघ के साथ एकीकृत करने का आदेश दिया। भारत के विश्वनाथन आनंद ने दो हज़ार को सेनयान में पहला फीडे शतरंज विश्व कप जीता। भारत ब्राजील साउथ अफ्रीका त्रिगुटीय संगठन का पहला शिखर सम्मेलन दो हज़ार छह में ब्राजील की राजधानी ब्रासीलिया में शुरू हुआ। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष हेनरी कॉटन को जन्म अठारह सौ पैंतालीस को हुआ था। भारत की महिला क्रांतिकारी नगेंद्र बाला का जन्म उन्नीस सौ छब्बीस को हुआ था। प्रसिद्ध कवि एवं निबंधकार भगवत रावत का जन्म उन्नीस सौ उनतालीस को हुआ था। परमवीर चक्र सम्मानित भारतीय सैनिक मेजर रामास्वामी परमेश्वरन का जन्म उन्नीस सौ छियालीस को हुआ था। भारतीय अभिनेत्री महिमा चौधरी का जन्म उन्नीस सौ तिहत्तर को हुआ था। भारत के इक्कीसवें मुख्य न्यायाधीश रंगनाथ मिश्रा का निधन दो हज़ार बारह को हुआ था। भारत के प्रसिद्ध क्रांतिकारी जितेंद्र नाथ दास का निधन उन्नीस सौ उनतीस को हुआ था। भारत के प्रसिद्ध कवि श्रीधर पाठक का निधन उन्नीस सौ अट्ठाईस को हुआ था। भारतीय हिंदी फिल्मों के मशहूर गीतकार शायर अनजान का निधन उन्नीस सौ संतानवे को हुआ था। वाइल्ड में आज हम बात करेंगे जी बीस पर हुए खर्च के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे जी बीस पर हुए खर्च के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने ट्वीट में लिखा है कि एक ट्वीट में दावा किया गया है कि सरकार ने बजट में आवंटित धन की तुलना में जी बीस पर तीन सौ प्रतिशत अधिक खर्च किया। पीआईबी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि यह दावा भ्रामक है। उद्धृत व्यय मुख्य रूप से आईटीपीओ द्वारा स्थायी संपत्ति निर्माण और अन्य बुनियादी ढांचे के विकास के लिए है, जो केवल जी बीस शिखर सम्मेलन की मेजबानी तक सीमित नहीं है।
माइक्रोसॉफ्ट पेंट में मिलेगा फोटोशॉप का मजा। माइक्रोसॉफ्ट पेंट में नया अपडेट आने वाला है। ये अपडेट आपको विंडोज 11 अपडेट में मिलेगा, जिसमें आपको पेंट से जुड़े कई नए फीचर्स मिलेंगे। इन फीचर्स में फोटो एडिट, टेक्स्ट सहित कई दूसरे अपडेट शामिल होंगे। माइक्रोसॉफ्ट ने एक आधिकारिक घोषणा के माध्यम से पेंट के लिए बैकग्राउंड रिमूवल टूल की पुष्टि की है। कंपनी ने उल्लेख किया है कि उसने कैनरी और डेव चैनल्स में विंडोज इनसाइडर पर पेंट ऐप के लिए एक अपडेट रोल आउट करना शुरू कर दिया है और अपडेट केवल एक क्लिक में किसी भी इमेज के बैकग्राउंड को हटाने में सक्षम होगा। माइक्रोसॉफ्ट के अनुसार एमएस पेंट में बैकग्राउंड हटाने के लिए केवल एक सिंगल क्लिक की जरूरत होगी, जिसमें यूजर्स को इमेज का एक कटआउट मिलेगा। वहीं यूजर अपनी सुविधा के अनुसार पूरे कैनवास में से सिलेक्ट एरिया के बैकग्राउंड को भी हटा सकते हैं। इस प्रोसेस के लिए यूजर्स को फाइल को ओपन करना होगा और फुल इमेज बैकग्राउंड टूलबार का सेलेक्ट करके बैकग्राउंड रिमूवल बटन पर क्लिक करना होगा। इसके बाद यूजर्स के पास बैकग्राउंड हटा के एक कटआउट आ जाएगा। इसके साथ ही अगर यूजर को इमेज के किसी निश्चित भाग का ही बैकग्राउंड हटाना है तो टूलबार में इसके लिए भी यूजर को ऑप्शन मिलेगा। कोऑर्डिनेशन कमेटी की मीटिंग में शामिल होने के लिए दिल्ली पहुंचे तेजस्वी। आज यानी कि 13 सितंबर 2023 को दिल्ली में विपक्षी दलों की गठबंधन इंडिया की कोऑर्डिनेशन कमेटी की बैठक होने वाली है। ऐसे में इस मीटिंग में शामिल होने के लिए बीते दिन बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव दिल्ली पहुंच चुके हैं। वहीं दिल्ली के लिए बीते दिन रवाना होने के बाद पहले उन्होंने एयरपोर्ट पर मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि 13 सितंबर की शाम को इंडिया गठबंधन की पहली कोऑर्डिनेशन कमेटी की मीटिंग होने वाली है। ऐसे में इस बैठक में जो भी बातें की जाएंगी उसमें हम अपनी राय रखेंगे। इसके अलावा तेजस्वी यादव के द्वारा राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के खिलाफ मामला चलाए जाने पर बोला गया कि यह सब पहले भी होता आया है, यह कोई नई चीज नहीं है, यह सब बेकार की बातें हैं, हम अपनी बातों को कोर्ट में रखेंगे। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उससे जुड़े जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, बिहार पुलिस, दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांचों सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया, कृपया करके यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, हाल ही में किस देश में नॉर्थ ईस्ट इंडिया फेस्टिवल आयोजित किया जाएगा? Option A Britain, option B Sri Lanka, option C Bhutan, option D Italy. इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी इटली। अगला सवाल, हाल ही में सितंबर 2023 में संयुक्त राष्ट्र महासभा की कौन सी बैठक हुई है? ऑप्शन ए 18वीं बैठक, ऑप्शन बी 79वीं बैठक, ऑप्शन सी 80वीं बैठक, ऑप्शन डी 81वीं बैठक। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए 78वीं बैठक। अगला सवाल, हाल ही में किस बैंक ने यूपीआई एटीएम सुविधा की शुरुआत की है? Option A Bank of India, option B State Bank of India, option C Bank of Baroda, option D Canara Bank.
इसका सही उत्तर है option C Bank of Baroda. अगला सवाल, कौटिल्य के अर्थशास्त्र में किस पहलू पर प्रकाश डाला गया है? ऑप्शन ए आर्थिक जीवन, ऑप्शन बी राजनीतिक नीतियां, ऑप्शन सी धार्मिक जीवन, ऑप्शन डी सामाजिक जीवन। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी राजनीतिक नीतियां। अगला सवाल, बौद्ध धार्मिक साहित्य में कौन सा ग्रंथ प्राचीन बिहार के इतिहास के संबंध में जानकारी का स्रोत है? Option A Anguttara Nikaya, option B Digha Nikaya, option C Vinaya Pitaka, option D उपयुक्त सभी। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी दीघ निकाय। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है रंजीत सिंह, रंजीत मिश्रा, पवन सिंह, मोहम्मद फहीम, हलेश्वर कुमार, पंकज कुमार दास, नरेश राम, जितेंद्र ठाकुर, प्रहलाद कुमार, मोहम्मद सकीर हुसैन, सरोज कुमार भारती, कपिल देव शाह, मंटू कुमार, अतीक खान, राजकिशोर महतो, विद्या सागर। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके क्षेत्र में कितने घंटे बिजली उपलब्ध करवाई जाती है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।